प्यारे बच्चों ईवीएस या पर्यावरण अध्ययन की ऑनलाइन रेमेडियल टीचिंग या रिवीजन कार्यक्रम में आप सबका हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आपने पिछली वीडियो में वाटर के बारे में एक पोइम के माध्यम से जाना। आप जानते हैं कि वाटर के बिना जीवन संभव नहीं है। पानी की ज़रूरत एनिमल्स, पेड़ पौधों और सभी मनुष्यों को होती है। आपने डिस्कस किया था कि किन किन कामों के लिए पानी चाहिए। इस वीडियो में वाटर के बारे में कुछ और जानकारी आपको दी जाएगी। तो आप तैयार हैं? चलो शुरू करते हैं। चलो बताओ फिर, name any four activities which you can do without water. ऐसे चार काम लिखो जो तुम पानी के बिना कर सकते हो। आप पानी के बिना डांस यानी नाचना, प्ले यानी खेलना, स्लीप यानी सोना, रीड यानी पढ़ना इत्यादि कर सकते हो। You can not do without water. तुम पानी के बिना नहीं कर सकते। वाटर के बिना कुक यानी पकाना, वॉश यानी धोना, बाथ नहाना, पेंट चित्रकारी करना इत्यादि नहीं किया जा सकता। वाटर मोर और लेस किसके लिए कितना पानी। Arrange the following on the basis of the amount of water that is needed for each of the activities. इन कामों में सबसे ज़्यादा पानी जिसमें लगता है उसे पहले लिखो। Begin with the activity that needs the most water. वाक्य को ज़्यादा से कम के क्रम में लिखो। एक्टिविटीज़ या काम हैं टू बाथ नहाने में, टू ड्रिंक पीने में, टू क्लीन द हाउस घर साफ करने में, टू वाटर द फील्ड्स खेत में पानी देने में, टू नीड द डो आटा गूंदने में। बच्चों, हमें इन एक्टिविटीज़ को ऐसे क्रम में लिखना है जिसमें सबसे पहले सबसे ज़्यादा पानी यूज़ होता हो उसे लिखना है। तो इन कामों में सबसे ज़्यादा पानी किस में यूज़ होगा? आप देखें, टू वाटर द फील्ड्स खेत में पानी देने में। उसके बाद देखें जरा ध्यान से, टू क्लीन द हाउस घर धोने में, फिर टू बाथ नहाने में, फिर टू नीड द डो आटा गूंदने में, और लास्ट में टू ड्रिंक पानी पीने में। वाटर फ्रॉम वेयर कहाँ से मिलता है पानी? In the poem you read about rivers, waterfalls, lakes and springs. तुमने कविता में नदी, झरने, तालाब और कुएँ के बारे में पढ़ा। We get water from all these places. इनसे हमें पानी मिलता है। Put a circle around those places that are either in your house or around it. तुम्हारे घर में या घर के पास इनमें से जो जो हैं उन पर गोला लगाओ। लेक, झील, वेल, कुआं, ट्यूबवेल, पॉन्ड, तालाब, वाटरफॉल, झरना, हैंडपंप, नलकूप, रिवर, नदी, स्ट्रीम, नहर, टेप, नल, टैंक, टांका, सी, समुद्र, हॉट वाटर स्प्रिंग, गर्म पानी का सोता। तो बच्चों, इनमें से जो आपके घर के नज़दीक हैं उनके ऊपर आप गोला लगाएंगे। Have you seen hot water coming out of the ground? Where? क्या तुमने कभी ज़मीन में से गर्म पानी निकलते देखा है? कहाँ? बच्चों, बहुत सी जगहों पर गर्म पानी ज़मीन में से निकलता है। क्या आपने भी कहीं इसे निकलते हुए देखा है? अगर देखा है तो कहाँ देखा है, आपको लिखना है। Does any river flow through your village or city? If yes, write its name. क्या तुम्हारे गांव या शहर में कोई नदी बहती है? यदि हाँ तो उसका नाम क्या है? तो बच्चों, आप लिखेंगे कि आपके गांव या सिटी में कोई नदी है, यदि है तो उसका नाम लिखें। Do you know the names of any rivers? Write their names. क्या तुम कुछ नदियों के नाम जानते हो? उनके नाम लिखो। बच्चों, नदियों के कुछ नाम हैं यमुना, गंगा, ब्रह्मपुत्रा, कृष्णा, कावेरी, सतलुज, ब्यास इत्यादि। At home where do you get drinking water from? तुम्हारे घर में पीने का पानी कहाँ से आता है? किसी टैप यानी नल, कुआं, बावड़ी या फिर हैंडपंप से आपको ये बताना है। Do you have to go far to get water? How much time does it take to bring the water? क्या पानी लाने घर से दूर जाना पड़ता है? पानी लाने में कितना समय लगता है?
Do your neighbours bring water from the same place? क्या आसपास के सभी लोग वहीं से ही पानी लेते हैं जहाँ से आप पानी लाते हो? क्या आपके नेबर्स या आसपास के लोग भी वहीं से लाते हैं पानी? ये आपको बताना है। Why do we need to store water? पानी को भरकर रखने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? पानी को भरकर इसलिए रखा जाता है ताकि जब पानी की ज़रूरत हो तो उसका यूज़ किया जा सके और वाटर यूज़ के लिए अवेलेबल हो। Who fetches and stores water in your house? तुम्हारे घर के लिए पानी भरने का काम कौन-कौन करते हैं? तो बच्चों, आप अपने घर के बारे में बताएं। Are there certain people who are not allowed to take water from there? क्या ऐसे भी कुछ लोग हैं जिन्हें वहाँ से पानी भरने नहीं दिया जाता? बच्चों, क्या किसी के सिटी या गांव में ऐसा होता है? अगर होता है तो लिखें। इन सब प्रश्नों के उत्तर आप अपनी नोटबुक पर सुंदर करके लिखना और उसकी फ़ोटो खींचकर व्हाट्सएप ग्रुप में अपने क्लास टीचर के लिए सेंड करना। इस वीडियो में इतना ही। Have a nice day.